उत्तर प्रदेश में आपराधिक मामले दिन पर दिन बढ़ते ही जा रहे हैं। इसी बीच दबंगों के हौसले इस कदर बढ़ चुके हैं कि अब वो घर में भी घुस जाते हैं और मारपीट कर लेते हैं। ऐसा ही एक मामले से आज हम आपको रूबरू करवाने वाले हैं, जिसकी तस्वीरें देख करके आपका दिल भी दहल जाएगा। ये तस्वीर है उत्तर प्रदेश के बांगरमऊ की, जहां पर दबंगों के हौसले इस कदर बुलंद है कि वो घर में घुसकर महिलाओं के साथ मारपीट कर रहे हैं। देखिए इस पूरी रिपोर्ट में क्या है पूरा मामला। बांगरमऊ क्षेत्र अंतर्गत ग्राम पंचायत कलवारी निवासी वर्तमान प्रधान के घर में घुसकर महिलाओं को पीटा गया। उन्नाव के बांगरमऊ में अपराधियों के हौसले बुलंद हैं। यहां घर के अंदर घुसकर कुछ दबंगों ने महिलाओं के साथ मारपीट की। उसके बाद उन्होंने घर पर पथराव भी किया, जिसमें दो महिलाएं गंभीर रूप से घायल हो गईं। घायल महिलाओं को परिजनों ने बांगरमऊ सी एच सी में भर्ती कराया, जहां पर चिकित्सकों ने प्राथमिक उपचार कर जिला अस्पताल रेफर कर दिया। घटना की जानकारी परिजनों ने कोतवाली पुलिस को दी। पुलिस गंभीरता से जांच में जुट गई है।
तुम्हारा कहाँ रहती हो?
पूजा वर्मा, कलवारी।
क्या घटना हुई है?
पहले साहब हम कुछ नहीं रहा, बैठे रहन बाहर अपने दुआरे, तो एक ही बिटिया आई तो कह लगी देखो मोटल्ली बैठी हवे।
हम्म। हम्म।
तो हम कहे बेटौनू कैसे बोलती है मोटल्ली मोटल्ली, कह रहे हम तो तुमको बोले हो नहीं है।
हम्म।
बस इसकी महतारी एक मम्मी आई गरियावे लगी है। हम अकेले एक दुआरे रहन, तैले हमारी सास आई गई तो मत कहे लगी
हम्म।
हम हम कहने लगे का होगा, का होगा, काहे के मारे
कहे लगी कि तुम प्रधान हो गई हो तो का डी एम हो गई हो।
हम्म।
तो हम कहे हम तुम तो नहीं कही, हम कहा डी एम कहो जीजी अपने घरे जाओ, बस इतना कहो।
हम्म।
तो हम तो कहते कि अम्मा बने, हम कहे हम नहीं अम्मा बने। अब बस ये हम ऊपर अपने नहा पर ठाड़े ना, पकड़ के हमारा ऐसे बारह इंच लेने खा ले।
हम्म। हम्म।
अब फिर अम्मा कहीं चले हम का खा ले कह दे जैले। फिर मारे को क्या लड़का रहे और तीन लोग बिटिया रहे
लड़का बिटिया सास
हम्म।
हमारे से सब हमारे कानन फटे। हमका जब सब कोई छुटा तब हम उठी पाए हैं।
दुई मेहरिया गड़रिया नहीं महतारी बिटिया और अब हम पूरी सात जने हम अकेले साहब कानून
कान में क्या था?
कान में इनमा झाला रहे साहब
झाला पहन
हम्म।
और अहिम ऊपर ये बारी रहे,
डबल है,
हम्म।
ये
ये ये देखो
नीचे
ये का नहीं
या
झाला ऊपर
गए
या कर रही गई
बारी
है बारी रह गए
हमें
टाइप में है,
हम्म।
और
डबल
बाकी रही
इनमा करी
छता है ना,
किस किन लोगों ने
नोची गई हैं। ये
हाँ।
छीना?
ये वह है जो ने मारा है राधे
हमारा
क्या नाम है?
श्याम दुल्हन और राधे श्याम की बिटिया
राधे श्याम दुल्हन राधे श्याम लड़का है
ये कहाँ पर
सास
ये
कहाँ पर रहते हैं?
बगल में ही रहता।
बगल में हमारे घर के पीछे रहती है, हमारे दुआरे यहीं चिक मारा है नहीं है।
बगल में रहत हुआ जब बाहर रहत भैया जब आवत है तब वह मारत
मतलब प्रधानी की रंजिश को लेकर।
हाँ,
हाँ बस वह
हाँ
ये काफी अभी दो
साहब बात है सगई।
जब आवत तब गरियात हम बोले थे नहीं है
ही तीन दिन में है, इनको दिल्ली से आए हुए।
पहली बात हम लोग बोले हम अपने दुआरे हम किसी के दुआरे कोई गाड़ी नहीं देनी रहे।
लड़ाई के मारे हम कबहू नहीं बोले कबहू कोई के लड़ी थे न न कोनो देहरी जाई न दुआरे जाई आराम से
हम्म।
अब बस पकड़ के ऐची मरने लगी साहब।
अपने बैठे। और हम कही कही मर कुछ नहीं है
लड़ाई किस बात को लेकर?
बस वही मोटल्ली वाली बात पीछे बस गरियाने लगी है आके, कहा लगी तुझको नहीं कहती तुझको नहीं कहती है।
मोटल्ली के पीछे। हाँ हम कही तब तुम तीर तीर रहती हो ऐसे लड़ाई करी हो ऐसे लड़ाई करी जाए।
और बस इतने में ऐची मारे लगी है।
और बस।